Hello everyone friends, welcome back to top three world. Guys, आज मैं आपको एक छोटे से कपड़े का बहुत ही अच्छा इस्तेमाल बता रही हूँ। ये सिंगल कपड़ा आपको लेना है, कोई भी कपड़ा यहाँ पर आप यूज़ कर सकते हैं। इसकी लंबाई है 17 इंच और इसकी चौड़ाई है 11.5 इंच। ये मेरे पास बचा हुआ कपड़ा था तो जितना भी था वो मैंने ले लिया है। अब इस कपड़े को इस तरीके से हम फोल्ड करेंगे, एक बार और फोल्ड करेंगे और फिर यहाँ ऊपर से देखिए टू इंच पर हम मार्क करेंगे और फिर यहाँ से भी हम 1.5 इंच पर मार्क करेंगे। यहाँ पर मैं एक शेप बना रही हूँ, आप अपनी पसंदगी का शेप भी बना सकते हैं। अब इस तरीके से दोनों पॉइंट को हम ज्वाइंट करके कट कर लेंगे एक्स्ट्रा फैब्रिक को, तो ये इस तरीके का एक शेप बनेगा। अब यहाँ पर हम सिलाई करेंगे तीनों ओर से, क्योंकि एक साइड ऑलरेडी हमारा फोल्ड है। तो इस तरीके से मैंने सिलाई कर ली है। अब इस तरीके से इसे हम सीधा कर लेंगे कॉर्नर को कट करके। अब इसके कोने अच्छे से निकाल लेने हैं और जो इसकी ओपन साइड है वहाँ पर इस तरीके से हम कपड़े को अंदर की साइड पर फोल्ड करके यहाँ पर सिलाई करेंगे और फिर हम यहाँ पर चारों ओर सिलाई कर लेंगे। अब यहाँ से देखिए मैं 2.5 इंच पर मार्क कर रही हूँ, एक बार और 2.5 पर, फिर से 2.5 पर। तो इस तरीके से हम 2.5 इंच पर चार बार मार्क करेंगे। अब कपड़े को इस तरीके से जो हमने मार्क किया था वहाँ तक इस तरीके से फोल्ड करना है। तो इस तरीके से हम फोल्ड करते जाएंगे, फिर इस कपड़े को हम आगे की तरफ ले लेंगे। अब देखिए ये इस तरीके का एक हमारे पास purse के जैसा रेडी हो चुका है। अब मैंने लिया है वेलक्रो और वेलक्रो को मैं यहाँ ऊपर अटैच करूँगी एक हिस्से को। अब इसके दूसरे हिस्से को इस तरीके से हम मेज़रमेंट लेते हुए यहाँ पर सेकंड साइड पर अटैच कर लेंगे। तो ये मैंने वेलक्रो को अटैच कर लिया है। अब इसे इस तरीके से वापस से हम फोल्ड करके रखेंगे और फिर यहाँ दोनों साइड पर हम सिलाई कर लेंगे। तो बहुत ही आसान तरीका है, ना आपको फोम की ज़रूरत है, ना ही ज़िप की ज़रूरत है, ना ही कोई अस्तर की, सिंपल कोई भी सिंगल कपड़ा लेना है। इस तरीके से फोल्ड करके आप एक छोटा सा purse बना सकते हैं और इसके अंदर आप अपने ज़रूरी चीज़ों को रख सकते हैं। बहुत ही आसान और बहुत ही ज़्यादा उपयोगी तरीका है। आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। और अगर आप इसे थोड़ा सा डेकोरेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर कुछ भी आप इस तरीके से लगा सकते हैं। मैंने एक जो साड़ी की पिन है उसे लगाया है और आप है ना जो वेलक्रो लगाया उसकी जगह पर भी कोई और बटन भी यूज़ कर सकते हैं। आपके पास कोई भी पड़ा है तो उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसको आप छोटे से purse को अपने कोई भी bag में रख सकते हैं। ये एकदम हैंडी है, कहीं पर भी आपको निकालना है रखना है रख सकते हैं। और अगर आप किसी को गिफ्ट करेंगे बड़ी उम्र के को, उससे भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। सो गाइस, ये था हमारा आज का Video. I hope आप लोगों को ये छोटा सा आइडिया बहुत पसंद आया होगा। Video अच्छा लगा है तो LIKE करना, शेयर करना, चैनल पर नए आए हैं तो SUBSCRIBE करना बिल्कुल मत भूलना। हम मिलते हैं ऐसे ही और यूज़फुल Video के साथ, तब तक के लिए जय भारत।